हेलो दोस्तों, IT क्या है ये सवाल आज भी उन लोगों के लिए नया है जिन्हें information technology के बारे में पूरी जानकारी नहीं है। अभी के समय में information technology ने दुनिया में बहुत सी चीजों को बदल दिया है, जिसमें कई सारे आविष्कार भी शामिल है, जिसमें कंप्यूटर भी एक information technology का ही बड़ा हिस्सा है। इसके अलावा अगर हमें सभी चीजों को ऑटोमेटिक करना हो, उन्हें कंट्रोल करना हो, तो दोस्तों उस समय हमें information technology का सहारा लेना पड़ता है। आज के समय में IT sector के अंदर internet, software designing, website designing, application development, facility management, data science, cyber security etcetera जैसे बहुत सारी चीजें आती है। इसके वजह से बहुत सारे स्टूडेंट अपना करियर IT sector में बनाना चाहते हैं। तो दोस्तों आज का मेरा ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही ज्यादा हेल्पफुल होने वाला है, क्योंकि आज की इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी को फुल डिटेल में बताने वाला हूँ कि IT क्या होता है, IT sector क्या होता है, IT के कोर्स के अंदर हमें क्या-क्या सिखाया जाता है, IT का कोर्स करने के लिए क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, यानी कौन-कौन सा स्टूडेंट IT का कोर्स कर सकता है, मार्केट में IT से रिलेटेड कितने प्रकार के कोर्सेस है और इन कोर्सेज को करने के लिए कितना समय लगेगा, कितने रुपीस की फीस आएगी, कोर्स कंप्लीट कर लेने के बाद हम किन किन पोस्ट पर जॉब हासिल कर सकते हैं, कौन कौन सी कंपनीज में जॉब हासिल कर सकते हैं, वहां पर हमें कितने रुपीस की सैलरी दी जाएगी। और दोस्तों एंड में मैं आपको ये भी बताऊंगा कि IT का कोर्स कंप्लीट कर लेने के बाद आप कौन कौन से बिजनेस स्टार्ट करके लाखों रुपए की कमाई हर महीना कर सकते हो। तो चलो इस वीडियो की शुरुआत करते हैं और IT के बारे में फुल डिटेल्स में जान लेते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हम लोग ये जान लेते हैं कि IT क्या होता है और IT sector के अंदर IT का क्या रोल होता है। तो दोस्तों अगर मैं आपको सिंपल भाषा में कहूँ तो दोस्तों IT एक टेक्नोलॉजी का क्षेत्र है जिसके अंदर hardware, software, e commerce, data science, computer languages, server development, application, operating system, data storage etcetera जैसे बहुत सारी चीजें आती है। अगर हम लोग information technology की डेफिनेशन की बात करें तो दोस्तों इसको बहुत ही सिंपल भाषा में मैं आपको बता सकता हूँ कि ऐसा कोई भी बिजनेस जिसको चलाने के लिए कंप्यूटर टेक्नोलॉजी का उपयोग किया जाता हो तो दोस्तों उसको हम लोग IT कह सकते हैं। अभी के समय में IT sector के अंदर डेटा मैनेजमेंट से रिलेटेड बहुत सारी कामें निकल के आ जाती है जिसमें आप अपना करियर बना सकते हो। और दोस्तों IT sector IT की कंपनी होती है जिसके अंदर ये कंपनीज क्लाइंट्स को सर्विसेज प्रोवाइड करती है, जैसे कि software development, application development, website designing, cyber security, digital marketing, server management, data management etcetera जैसे बहुत सारी सर्विसेज ये IT companies client को प्रदान करती है। और दोस्तों आज मार्केट में लाखों और करोड़ों से भी ज्यादा IT companies बस चुकी है जो अपने अपने सॉफ्टवेयर बनाकर पूरी दुनिया में छा चुके हैं।
अभी दोस्तों हम लोग ये जान लेते हैं कि IT का जो भी हम लोग कोर्स करेंगे उसके अंदर हमें क्या सिखाया जाएगा। दोस्तों आप IT से रिलेटेड कोई भी कोर्स करो, इसके अंदर आपको introduction to information theory and application solving, computer fundamental, introduction to programming and networking, digital computer fundamentals, mathematics, technical communication skills, data structure, web programming, mathematics and statistics, computer science, telecommunication, designing and analysis of algorithm, computer graphics, professional skills development, content management, data analysis, database concept, programming languages like C, C plus plus, Java and advanced networking languages, administration and technology, software quality testing, advanced Java programming, internet security, project management, object oriented programming, computer organization and architecture, data structure analysis, foundation of information technology, computer graphics, operating system etcetera जैसे बहुत सारी चीजें इस कोर्स के अंदर आपको सिखाई जाती है। अभी दोस्तों हम लोग ये जान लेते हैं कि IT का कोर्स करने के लिए क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, यानी कौन-कौन सा स्टूडेंट IT का कोर्स कर सकता है। दोस्तों information technology का ये कोर्स मेनली साइंस के स्टूडेंट्स के लिए बनाया गया है, लेकिन आर्ट्स एंड कॉमर्स के स्टूडेंट अपने टेंथ के बेसिस पर डिप्लोमा इन IT के कोर्स के लिए एडमिशन ले सकते हैं, लेकिन जो भी साइंस के स्टूडेंट होते हैं उनका करियर IT के अंदर बेटर होता है। तो दोस्तों इस कोर्स को साइंस के स्टूडेंट ट्वेल्थ पास होने के बाद कर सकते हैं। आप किसी भी ग्रुप के साथ इस कोर्स को कर सकते हैं। और, और दोस्तों bsc it का कोर्स करने के लिए कोई परसेंटेज का क्राइटेरिया नहीं है, आपको ओनली ट्वेल्थ पास आउट होना है इस कोर्स में एडमिशन लेने के लिए। अगर आपको इंजीनियरिंग के कोर्सेज करने हैं लाइक बीटेक और बीई इन information technology, तो उसके लिए दोस्तों आपको मिनिमम 50% मार्क्स लाना कंपलसरी है। और जो भी दोस्तों एस सी, एस टी और ओबीसी कैटेगरी के स्टूडेंट है उनको 5% तक की छूट दी जाती है। इस कोर्स को करने के लिए आपको किसी भी एंट्रेंस एग्जाम को देने की जरूरत नहीं होती। एडमिशन आपके ट्वेल्थ के मार्क्स के बेसिस पर हो जाता है। अभी दोस्तों हम लोग ये जान लेते हैं कि IT के कितने प्रकार होते हैं, कौन-कौन से कोर्सेस होते हैं, उन कोर्सेज को करने के लिए कितना समय लगेगा एंड उन कोर्सेज की कितने रुपीस की फीस आएगी। दोस्तों IT के लगभग तीन प्रकार होते हैं, डिप्लोमा कोर्सेज, डिग्री कोर्सेज और सर्टिफिकेशन कोर्सेज। डिप्लोमा कोर्सेज आप टेंथ के बाद कर सकते हो, डिग्री कोर्सेज आप ट्वेल्थ के बाद कर सकते हो और सर्टिफिकेशन कोर्सेज आप ट्वेल्थ के बाद या फिर ग्रेजुएशन के बाद कर सकते हो। डिप्लोमा कोर्स के अंदर website designing, graphic designing, animation, digital marketing के कोर्सेस आते हैं। और दोस्तों ये सारे कोर्सेस IT का ही पार्ट होता है। और डिग्री कोर्सेज के अंदर BSc computer science, BSc IT, BTech in computer science, BTech in BSc IT etcetera से रिलेटेड कोर्सेस आते हैं।
और सर्टिफिकेशन कोर्सेज के अंदर data science, computer hardware engineering, website designing, big data engineering, data analysis, VFX training, software development etcetera आता है। अगर बात करें हम लोग इन कोर्सेज की ड्यूरेशन की, तो दोस्तों ये जो डिप्लोमा के कोर्सेज होते हैं ये लगभग छह महीने से लेके एक साल के होते हैं और डिग्री कोर्सेज लगभग थ्री टू फोर इयर्स के होते हैं और सर्टिफिकेशन कोर्सेज थ्री मंथ से लेके एक साल के होते हैं। अगर हम लोग इन कोर्सेज की फीस की बात करें तो दोस्तों डिप्लोमा के कोर्सेज करने के लिए आपको लगभग पंद्रह हजार रुपए से लेके तीस हजार रुपए तक की फीस देनी पड़ सकती है। वहीं डिग्री कोर्सेज के लिए आपको सत्तर हजार रुपए से लेके डेढ़ लाख रुपए तक की फीस देनी पड़ सकती है। ये जो भी फीस मैं बता रहा हूँ ये फुल कोर्स की फीस है। और दोस्तों सर्टिफिकेशन कोर्सेज करने के लिए आपको लगभग तीस हजार रुपए से लेके चालीस हजार रुपए तक की फीस देनी पड़ सकती है। अगर दोस्तों इन सभी कोर्सेज में से मैं आपको कोई कोर्स रिकमेंड करूंगा तो दोस्तों आप डिग्री कोर्स करो, BSc computer science, BSc IT, BTech in computer science या फिर बीटेक इन information technology. ये चार बहुत ही ज्यादा पॉपुलर कोर्सेस है। इनमें से कोई भी एक कोर्स कंप्लीट कर लेने के बाद आपको बड़ी आसानी से बड़ी से बड़ी IT company के अंदर जॉब मिल जाती है। अभी दोस्तों हम लोग ये जान लेते हैं कि IT का कोर्स कंप्लीट कर लेने के बाद हम कौन-कौन सी कंपनीज में जॉब हासिल कर सकते हैं, किन-किन पोस्ट पर जॉब हासिल कर सकते हैं और वहां पर हमें पर मंथ कितने रुपीस की सैलरी मिलेगी। दोस्तों अगर आपको पता नहीं है तो दोस्तों मैं आपको बता देता हूं कि जो भी बड़ी-बड़ी IT companies होती है उन कंपनीज के अंदर अगर आपको जॉब पाना है तो दोस्तों आपका ग्रेजुएशन कंप्लीट होना जरूरी है। मतलब BSc IT, BSc computer science या फिर ग्रेजुएशन किसी भी स्ट्रीम से कंप्लीट होना जरूरी है, तो ही दोस्तों आपको इन बड़ी-बड़ी कंपनीज के अंदर जॉब मिल जाता है। अगर आप डिप्लोमा का कोई भी कोर्स करते हो तो दोस्तों आपको इस बेसिस पर जॉब मिलना मुश्किल है, लेकिन आप ये कोर्स कंप्लीट कर लेने के बाद बिजनेसेस कर सकते हो। अगर दोस्तों आप डिग्री कोर्सेज या फिर सर्टिफिकेशन कोर्सेज करते हो तो ही दोस्तों आपका फ्यूचर ब्राइट रहेगा। अगर दोस्तों हम लोग जॉब पोजीशन की, जॉब पोस्टिंग की बात करें तो दोस्तों IT का कोई भी कोर्स कंप्लीट कर लेने के बाद आपको software architecture, software development manager, database developer, network administration, software and application developer, database administration, software tester, IT manager, technology specialist, system analysis, system administration, data scientist, support analysis, technical consultant, software engineer, networking engineer, data manager, cyber security officer etcetera जैसे बड़े-बड़े पोस्ट पर जॉब हासिल हो जाती है। अगर दोस्तों हम लोग टॉप कंपनीज की बात करें तो दोस्तों ये कोर्सेज कंप्लीट कर लेने के बाद आपको Google, Microsoft, Wipro, Tata Consultancy, Information, Oracle, Nokia, Accenture, Deloitte, Dell, IBM, Facebook, Adobe, Intel, Yahoo, HP, Lenovo etcetera जैसे बहुत ही बड़ी-बड़ी कंपनीज के अंदर जॉब हासिल हो जाती है।
अगर दोस्तों हम लोग IT companies के अंदर सैलरी की बात करें तो दोस्तों अगर आपको इनमें से किसी भी पोस्ट पर जॉब हासिल हो जाती है तो दोस्तों IT companies में एज ए फ्रेशर आपको पंद्रह हजार रुपीज की सैलरी दी जाती है। जैसे आपके पास वन ईयर का एक्सपीरियंस आ जाता है तो दोस्तों आपको ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज की सैलरी दी जाती है। जैसे ही दोस्तों आपके पास टू ईयर्स का एक्सपीरियंस आ जाता है तो दोस्तों आपको थर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज की सैलरी दी जाती है और दोस्तों एवरी ईयर आपकी सैलरी डबल हो जाती है। दोस्तों IT companies के अंदर एक यही बेनिफिट मिलता है कि यहाँ पर सैलरी इंक्रीमेंट इतना ज्यादा होता है कि जो किसी भी जॉब में नहीं होता। इसके वजह से बहुत सारे स्टूडेंट IT companies में जॉब हासिल करना चाहते हैं। अगर मेरी बात करें तो दोस्तों मैं भी एक सॉफ्टवेयर इंजीनियर हूँ, मेरा भाई भी दोस्तों सॉफ्टवेयर इंजीनियर है। मेरे भाई को लगभग एक लाख बीस हजार रुपीज की सैलरी पर मंथ मिल रही है, मुझे सेवेंटी थाउजेंड रुपीज की सैलरी पर मंथ मिल रही है। और मेरे कई सारे ऐसे फ्रेंड्स हैं जो भी सॉफ्टवेयर इंजीनियर है, उनको पर मंथ अस्सी हजार रुपए से लेके डेढ़ लाख रुपए तक की सैलरी इन बड़ी बड़ी कंपनियों से मिल रही है। दोस्तों IT sector आज इतना बड़ा सेक्टर बन गया है कि यहाँ पर जॉब्स की बिल्कुल भी कमी नहीं है और सैलरी की भी कमी नहीं है, क्योंकि IT companies इतनी बड़ी बड़ी सर्विसेज प्रोवाइड करती है जिसके बदले में ये क्लाइंट से मोटी रकम चार्ज करते हैं। क्योंकि दोस्तों IT companies client से ही इतनी मोटी रकम चार्ज करते हैं इन सर्विसेज को प्रोवाइड करने के लिए, इसलिए IT companies को उनके एम्प्लॉयज को डेढ़ से दो लाख रुपए पर मंथ देने के लिए भी कोई प्रॉब्लम नहीं होती। और IT companies का एडवर्टाइजमेंट का ही बजट करोड़ों रुपीस में होता है जो वो हर महीना एडवर्टाइजमेंट करने के लिए स्पेंड करती है। अगर दोस्तों आप IT का कोर्स कंप्लीट कर लेते हो तो ये सब नॉलेज आपको ऑटोमेटिकली मिल जाएगा। और अगर दोस्तों आपको Microsoft, Google, Yahoo, IBM etcetera जैसे बड़ी बड़ी कंपनीज में जॉब हासिल करनी है तो दोस्तों आप अपने ग्रेजुएशन के बाद एमबीए इन information technology जरूर करना। इसको कर लेने के बाद आपको बड़ी बड़ी कंपनीज के अंदर जॉब मिल जाएगी। बस आपके अंदर High Salary Skills होनी चाहिए। अगर आपको पता नहीं है कि High Salary Skills क्या होते हैं तो दोस्तों उसके लिए मैंने एक सेपरेट वीडियो बनाया है जिसकी लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। अभी दोस्तों हम लोग ये जान लेते हैं कि IT का कोर्स कंप्लीट कर लेने के बाद हम कौन कौन से पार्ट टाइम बिजनेस स्टार्ट करके लाखों रुपए की कमाई हर महीना कर सकते हैं। अगर दोस्तों आप सक्सेसफुली IT का कोर्स कंप्लीट कर लेते हो तो दोस्तों बहुत सारे लोग IT का कोर्स कंप्लीट हो जाने के बाद सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग चूज करते हैं, जिसके अंदर आपको क्लाइंट्स को उनका सॉफ्टवेयर बनाकर देना होता है या फिर मोबाइल एप्लीकेशन बनाकर देना होता है। इसके बाद दोस्तों बहुत सारे स्टूडेंट डेटा माइनिंग की कंपनी ओपन करते हैं, डिजिटल मार्केटिंग की एजेंसी ओपन करते हैं, सोशल मीडिया मार्केटिंग स्टार्ट करते हैं, वेबसाइट डिजाइनिंग सर्विसेज स्टार्ट करते हैं, टेक्नोलॉजी का शॉप ओपन करते हैं, साइबर कैफे ओपन करते हैं, क्लाउड बेस्ड सर्विस स्टार्ट करते हैं, IT equipment service start करते हैं, एटसेट्रा जैसे बहुत सारे बिजनेसेस है जिनको करके आज IT student लाखों रुपए की कमाई हर महीना भी कर रहा है।
तो उम्मीद करता हूं दोस्तों आज का वीडियो आपके काम आ गया होगा। इस वीडियो को शेयर करके लोगों की मदद करो। आपका प्यार देने के लिए और ऐसे वीडियो हर रोज देखने के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। धन्यवाद।